नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं स्वाति पांडे आपके साथ। बिहार लोक सेवा आयोग यानी बीपीएससी शिक्षकों के स्कूल ज्वाइन करने से पहले अब नया टेंशन हो गया है। टेंशन ये कि केके पाठक ने नया फरमान जारी कर दिया है और इसके बाद शिक्षा विभाग में हड़कंप सा मचा हुआ है। जब से केके पाठक ने शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव का पदभार संभाला है, लगातार आए दिन नए नए फरमान जारी करते रहते हैं। आए दिन औचक निरीक्षण के लिए किसी भी स्कूल में पहुंच जाते हैं, उसके बाद प्रिंसिपल्स को, हेडमास्टर्स को फटकार लगाते नजर आते हैं। अब ऐसे में बीपीएससी द्वारा जो टीचर्स रिक्रूटमेंट एग्जाम लिया गया, इस एग्जाम एग्जाम कंप्लीट हो गया, नियुक्ति पत्र बांट दिया गया और अब अभ्यर्थियों का को जो है उनकी पोस्टिंग भी कर दी गई है। अब उन्हें स्कूल ज्वाइन करना होगा। स्कूल ज्वाइन करने से पहले आखिर कौन सा वो नया फरमान है जो केके पाठक ने एक बार फिर से जारी कर दिया है, जिसके बाद शिक्षा विभाग में टेंशन मचा हुआ है। बिहार के स्कूलों में बच्चों की संख्या में काफी इजाफा हुआ है। अब बच्चों के लिए कमरे कम पड़ रहे हैं। क्लासरूम बढ़ाने को लेकर विभाग चिंतित है और उस, उसके लिए कदम भी उठाए गए हैं। यानी विभाग पूर्व से बने क्लासरूम जो खस्ता हाल है और बेकार पड़े हुए हैं, उन्हें मरम्मत कराने का निर्णय लिया है। इस काम के लिए विभाग ने खजाना खोला है। क्लासरूमों की मरम्मत के लिए सूबे के सीतामढ़ी समेत सभी जिलों को कुल 75 करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव केके पाठक ने सीतामढ़ी समेत सूबे के सभी 38 जिलों के डीएम को पत्र भेजा है और कहा है कि बीपीएससी के तहत शिक्षकों की बहाली की गई है और द्वितीय चरण में भी शीघ्र बहाली होनी है। कहा है कि इतनी बड़ी संख्या में शिक्षकों के स्कूल में पहुंचने पर कमरे की समस्या उत्पन्न हो सकती है। ऐसी स्थिति में उत्पन्न हो रही हो सकती है कि शिक्षकों की संख्या से कमरे कम हो। कहीं ऐसा न हो कि कमरे के अभाव में किसी स्कूल में एक वर्ग कक्ष में दो शिक्षक पढ़ाते दिख जाएं। उन्होंने डीएम से यह सुनिश्चित करने को कहा है कि स्कूलों में जितने शिक्षक हो उतने ही कमरे भी हों। डीएम को बताया है कि शिक्षा का अधिकार के तहत हर स्कूलों में जितने शिक्षक उतने कमरे अनिवार्य हैं। कक्षा एक से पाँच तक के बच्चों के लिए अलग-अलग वर्ग कक्ष की व्यवस्था होनी चाहिए, यानी कि आधारभूत संरचना पर ध्यान देने की जरूरत है। अपर मुख्य सचिव केके पाठक ने डीएम से स्कूलों में पुराने जर्जर कमरों की शीघ्र मरम्मत कराने का आग्रह किया है। अधूरे कमरों का निर्माण पूरा कराने और अतिरिक्त कमरों का निर्माण कराने की बात कही है। केके पाठक ने डीएम को जानकारी दी है कि उक्त कार्यों के लिए जिलों को पूर्व में काफी राशि भेजी जा चुकी है। डीएम को जनप्रतिनिधियों की बैठक बुलाकर उनसे यह सलाह लेने को कहा है कि स्कूल में कौन सा काम पहले जरूरी है। इस दौरान ये नहीं देखे कि कितनी राशि स्वीकृत है। विभाग को प्रत्येक शिक्षक के लिए एक कमरा चाहिए। राशि कम पड़ने पर विभाग से आवंटित की जाएगी। इस काम में कोई कोताही नहीं बरतने की बात कही गई है। बहरहाल स्कूलों की व्यवस्था को सुधारने की दिशा में अपर मुख्य सचिव केके पाठक का यह कदम मील का पत्थर साबित हो सकता है। तो देखिए, अब के जो है शिक्षा विभाग को नया टेंशन हो गया है। टेंशन ये कि इतने सारे शिक्षक हो गए हैं कि उन्हें अब स्कूल आवंटित करने में प्रॉब्लम हो रही है, क्योंकि स्कूलों में कमरे कम है लेकिन शिक्षक ज़्यादा है। इसे लेकर के के पाठक ने तमाम अलग अलग जिलों के डीएम को पत्र भी लिख दिया है कि आप स्कूलों में कमरों की संख्या बढ़ाइए ताकि एक कमरे में एक ही शिक्षक हो, ऐसा ना हो कि कमरे एक और उसमें चार पाँच पाँच शिक्षकों को बैठा दिया जाए और वो पढ़ाने लगे। तो देखिए, बिहार में बीपीएससी द्वारा शिक्षक बहाली करवाई गई, फेज वन कंप्लीट हो गया, नियुक्ति पत्र बांट दिया गया, अलग-अलग शिक्षकों को जो है उनकी पोस्टिंग भी कर दी गई है और अब वो स्कूल ज्वाइन करने वाले हैं। सेकेंड फेज के लिए भी रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो गया और जल्द ही इसकी भी बहाली करा दी जाएगी। वहीं के के पाठक लगातार बिहार में शिक्षा विभाग को ठीक करने में लगे हुए हैं, शिक्षा लचर शिक्षा व्यवस्था को पटरी पर लाने में लगे हुए हैं, जिसे लेकर आए दिन नए नए निर्देश और फरमान जारी करते रहते हैं। अब ये नया फरमान के के पाठक ने शिक्षा विभाग को जारी कर दिया है। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। आप देखते रहिए News4Nation.